तो बिहार की राजनीति में अब ये खबर चलने लगी है कि जेडीयू में बड़ी टूट होने वाली है। जेडीयू के तमाम विधायक और सांसद भाजपा के संपर्क में है और अब ये बात नीतीश कुमार ने भी मान लिया है कि जेडीयू के सांसद जो हैं वो भाजपा के संपर्क में है। लगातार Amit shah के से बातचीत हो रही है। Amit shah उन्हें बता रहे हैं कि तुम हमारे दल में आ जाओ, इस बार हमें ज्यादा टिकट मिलने वाला है और इस बार हम भी प्रत्याशी ढूंढ रहे हैं, हमें प्रत्याशी मिलेगा हम उसको टिकट देंगे। और जेडीयू के सांसद को अभी इस बात का डर सता रहा है कि इस बार कटौती हो जाएगी टिकट में और हो सकता है कि हमें इस बार टिकट ना मिले, इसलिए पहले ही भाजपा से संपर्क साध लेते हैं और भाजपा के पास चले जाते हैं। और अब खबर ये आ रही है कि जेडीयू के 9 सांसद जो हैं वो भाजपा के संपर्क में हैं और नीतीश कुमार इसको लेकर काफी परेशान है। आज इसी पर चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि जेडीयू के 9 सांसद जो हैं वो भाजपा के संपर्क में हैं, भाजपा से उनकी बातचीत हो रही है। और ये बात जैसे ही नीतीश कुमार को पता लगा, नीतीश कुमार बहुत उदास हो गए। नीतीश कुमार मन ही मन ये सोच रहे हैं कि आखिरकार मेरे साथ हो क्या, क्या रहा है। पहले आरसीपी सिंह ने धोखा दिया, फिर उपेंद्र कुशवाहा ने धोखा दिया और अब 9 सांसद धोखा देने वाले हैं। भैया ये तो बहुत बड़ी बात है, आखिर चूक हो कहां रही है? आखिर जेडीयू में कौन ऐसा घर का भेदी है जो लंका ढा रहा है? कौन ऐसा है जो हर राज जो है, हो, हर पोल पट्टी जो है वो Amit shah तक भेज रहा है? और Amit shah लगातार जेडीयू के विधायकों से संपर्क साधने का प्रयास कर रहे हैं। और अब खबर यह है कि 9 सांसद जो है, जिनमें इस बात का डर सता रहा था कि इस बार जब टिकट बंटवारा होगा तो जेडीयू के कोटे में तो बहुत कम सीट जाएगा, और जब जेडीयू के कोटे में कम सीट जाएगा तो हमारे पास कैसे आएगा? क्योंकि इस बार तो Nitish Kumar JDU के तमाम विधायकों को भी सांसदी का टिकट देने का वादा कर चुके हैं, जैसे कि एमएलसी हैं अशोक चौधरी मंत्री हैं, उन्हें भी टिकट देने का वादा है, संजय झा को टिकट देने का वादा है, विजय चौधरी को टिकट देने का वादा है और डॉक्टर संजीव को भी तो टिकट देने का वादा है। ऐसे ऐसे तो तमाम विधायकों को टिकट देने का वादा किया गया है और पहले से 16 सांसद जेडीयू में मौजूद हैं। और जब टिकट बंटवारा होगा तो जेडीयू के हिस्से में 12 या 15 सीट जाएगा। अब उस 12 और 15 सीट में कैसे बंटवारा होगा कि उन तमाम 16 सांसदों को टिकट फिर से दे दिया जाए और विधायकों को जिनको वादा किया गया है उनको भी टिकट दे दिया जाए? ये तो पॉसिबल है नहीं।
इसलिए तमाम सांसद अपनी जो संसदीय क्षेत्र को बचाने के लिए या फिर अपना जनाधार बचाने के लिए भाजपा के तरफ रुख कर रहे हैं या फिर चिराग पासवान से मुलाकात कर रहे हैं। और जेडीयू के सांसद अब ये समझ गए हैं कि हमें भागना ही पड़ेगा और अगर जेडीयू ने टिकट दे भी दिया तो इस बार हार पक्की है, क्योंकि जिस तरीके से नरेंद्र मोदी अपने आप को मजबूत कर रहे हैं, जिस तरीके से एनडीए कह रहा है कि बिहार के चालीसों सीट पर अपना कब्जा होगा, तो समझिए तो इस बार काफी नुकसान होगा। तब जाकर नीतीश कुमार के अब सांसद भाजपा से मुलाकात कर रहे हैं और नीतीश कुमार बहुत सोच में पड़े हुए हैं। नीतीश कुमार मन ही मन अब ये कहिए कि रो रहे हैं कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, और अमित शाह मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं कि अब तो आपके सांसदों को हमने तोड़ लिया है, अब आप करिएगा क्या? 2024 में आपके पास उम्मीदवार नहीं बचेगा कि आप सीट आपको मिल भी जाएगा लेकिन आपके पास उम्मीदवार, सही उम्मीदवार नहीं रहेगा कि आप उसे टिकट दे दीजिए। और अब नीतीश कुमार ये प्रयास कर रहे हैं कि किसी तरीके से सांसदों को एकजुट किया जाए, कॉल कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बहुत ऐसे सांसद हैं जो कि सदन में बैठकर दिल्ली में आए अध्यादेश का विरोध तो कर रहे हैं, लेकिन उनका मन भाजपा के तरफ है। अमित शाह ने भी सदन में एक हिंट दे दिया कि बहुत ऐसे सांसद हैं जिनका मन इधर है, तन उधर है। अब हम उनको कहेंगे कि यही सही मौका है, इधर आ जाइए और इधर आकर बैठ जाइए। तब सभी सांसद मुस्कुराने लगते हैं और मन ही मन सोचते हैं कि अमित शाह अभी ही क्यों पोल खोल रहे हैं, अभी तो 24 बाकी है, ये तो 23 चल रहा है, 23 के अंत अंत तक भाजपा के साथ आ जाएंगे, उसके बाद आप टिकट दे दीजिएगा, हम चुनाव लड़ लेंगे। और अब देखने वाली बात यह है कि नीतीश कुमार के जब सांसद भाजपा में जाएंगे तो क्या वाकई में उनको टिकट दिया जाएगा या फिर अमित शाह उन्हें बुलाकर लॉलीपॉप देकर मना देंगे। देखते हैं क्या होगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.